जे मातादी कटेर साब, मैं आपसे पूछना चाहूंगा कि आप तो गुरुजी से बहुत समय पहले से मिले हैं और गुरुजी से जुड़े भी हैं, तो क्या है आपका एक्सपरेंस जो कि आप इतने सालों से गुरुजी से जुड़े हुए हैं? देखे एक बात है, आदरनी प्रकाज जोसी जी से हमारी मुलाकात आज से दस साल पहले हुई थी, और मैं यह कहूंगे, दस साल से भी ज़्यादा हैं, मैं किसी के माध्यम से आप तक पहुचा था, बहुत सारे प्रटेक्शन्स आपके द्वारा किये गए, एक बार बिश्वा जगता है, तो विश्वास के माध्यम से भाउनाएं भी उत्पन होती हैं, लास्ट बिगत तीन साल से, किसी कानबस आप से बारता नहीं हो पा रही थी, बारता होती थी, लेकिन आपके इस्तान तक नहीं पहुच पा रहे थे, जो भी रिजन रहे हो, लेकिन आपकी से और आपकी प्रेटेक्शन से प्रवावित होकर प्राया हमेशा पुना मिलने की चेश्टा करता हूं, धन्यवाद कटियार जी, और हम भी मातरानी से प्रात्ना करते हैं, कि आप जो है, जो आपके अंदर अपनी मनों कामना है, वो पूर्ण हो, और आप उचे पत पे से प्रात्ना करेंगे, और हमारे गुरु जी का अगर आशिरवाद रहेगा, तो निश्यत रूप से फली बूत होगा, जो कि आप भी तक जो भी आपने प्रेटेक्शन किये हैं, तो वो बहुत ही लाप्रत रहे हैं, और मैंने अपने बारे में नहीं, आज भारती जंता पा कटियार जी भी एक दो बार आए हैं, लेकिन जो कुछ भी उनके बारे में बताया था, उस समय है, आज से दस साल पहले जब सुतंदो जी हमारे साथ आये थे, तो मुझे भी नहीं लगता था कि यह सही है, लेकिन आज हुआ वो काइबने बनती बने, आज प्रदेश के अध कोई अगर कर रहे हैं, तो निश्यत रूप से भाली भूत होगा, बिल्कुल, बिल्कुल, मातारानी की किरपा रहेगी, तो हम आपको जो है, मुझे मंतरी के पाद पे देखना चाहते हैं, चलिए समय बताएगा, आश्रिबाद और मा की किरपा हमेशा बनी रहे, चलिए, ध पाद डिल्कुल, कर दो हमेशा और माताजीये?